नमस्कार दोस्तों, आप पढ़ रहे हैं कक्षा 12वीं NCERT गणित, जिसमें आप पढ़ रहे थे प्रश्नावली 3.3। तो देखिए इसके हमने 7 क्वेश्चन कर लिए थे, आगे आप पढ़ेंगे 8वां क्वेश्चन। तो देखिए 8वां क्वेश्चन क्या है, एक आव्यूह दिया गया है, ए आव्यूह, इसके लिए सत्यापित करना है। पहला सवाल है ए प्लस ए डैश एक सममित आव्यूह है। फिर इसका सेकंड सवाल भी है ए माइनस ए डैश एक विषम सममित आव्यूह है। तो देखिए आपको पता होगा सममित आव्यूह हम कैसे दर्शाते थे, ए डैश का मान यदि ए निकल के आ जाता था तो ए आव्यूह सममित आव्यूह कहलाता था, लेकिन यहाँ पे हमें ए प्लस ए डैश को सममित आव्यूह बताना है, तो इसका डैश हम निकालेंगे और इसका डैश यदि ए प्लस ए डैश के बराबर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे ए का मान अब क्या हो चुका है, ए प्लस ए डैश। तो ध्यान देना हमें सिद्ध करना है ए प्लस ए डैश एक सममित आव्यूह है। जब हम सिद्ध करते हैं ए सममित आव्यूह है तो ए का डैश लेते हैं और ए ही आ जाता है। तो यहाँ पे हम इसका डैश लेंगे और बिल्कुल यही संख्या यदि आपको प्राप्त हो जाती है तब यह जो आव्यूह होगा एक सममित आव्यूह कहलाएगा। तो देखिए लिखेंगे, दिया है। सबसे पहले देखिए आपके पास एक आव्यूह था, ए आव्यूह है आपके पास, कितना है 1 5 6 7 1, ये आव्यूह दिया गया है। इसकी हेल्प से आप ए डैश निकाल सकते हैं। तो ए डैश क्या होगा, पंक्ति को स्तंभों में बदलना है। 1 5 जो पंक्ति में लिखा है इसे स्तंभ में लिख दीजिए, 6 7 जो पंक्ति में लिखा है इसे स्तंभ में लिख दीजिए, तो ए डैश ज्ञात हो गया। अब हमें जो है इस चीज का मान निकालना होगा, फिर उसका डैश पता करना होगा इसके बराबर आता है या नहीं आता है। तो देखिए सबसे पहले हम ए प्लस ए डैश का मान ज्ञात करेंगे। तो इसका मतलब है कि ए आव्यूह में ए डैश वाला आव्यूह जोड़ेंगे। तो देखिए 1 5 6 7, इसमें हम क्या प्लस कर देंगे, तो यहाँ पे 1 6 5 7 वाला आव्यूह हम प्लस करेंगे। तो देखिए क्या प्राप्त होगा, यहाँ पे संगत अवयव जोड़े जाते हैं, 1 और 1 हो जाएगा 2, 5 और 6 हो जाएंगे 11, 6 और 5 फिर 11, 7 और 7 यहाँ पे 14 हो जाएंगे। तो इस प्रकार से इसका मान ज्ञात हो गया। अब देखिए हमें इसका डैश करना है, तो देखिए ए प्लस ए डैश का जो मान आया था, अब इसका हम डैश करेंगे, मतलब इसकी पंक्तियों को स्तंभों में बदल देंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या प्राप्त होगा, 2 11 जो यदि पंक्ति में लिखा है 2 11 को आप स्तंभ में लिख देंगे, और यहाँ 11 14 जो पंक्ति में लिखा है इसे आप स्तंभ में लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे स्पष्ट है कि जो इसका मान है और इसका मान है बिल्कुल बराबर आ चुका है। तो आप क्या लिखेंगे, यहाँ स्पष्ट है कि हमने जो a plus A dash का भी डैश निकाला है वो मान आ रहा है a plus A dash के बराबर। अतः हम कह सकते हैं कि a plus A dash जो आव्यूह है एक सममित आव्यूह है। तो हमने लिखा आता है a plus A dash एक सममित आव्यूह है। तो हमारा आठवें का पहला सवाल कंप्लीट हुआ। देखिए अब आठवें का सेकंड सवाल a minus A dash एक विषम सममित आव्यूह है। तो देखिए विषम सममित के लिए कौन सा नियम होता है कि ए डैश का मान माइनस ए के बराबर यदि आ जाता है तो ए आव्यूह विषम सममित आव्यूह कहलाता है। लेकिन अब हमें ए माइनस ए डैश को विषम सममित बताना है, तो ए माइनस ए डैश का भी हम डैश निकालेंगे और इसका मान माइनस चिन्ह लगाते हुए ए माइनस ए डैश आ जाना चाहिए, तभी हम कह सकते हैं कि यह आव्यूह विषम सममित आव्यूह है। तो देखिए यहाँ पे हमने लिखा दिया है एक आव्यूह ए दिया गया था, ए की सहायता से हमने ए डैश निकाल दिया था। अब देखिए हमें ए माइनस ए डैश का मान चाहिए, फिर उसका डैश। तो देखिए यहाँ पे यदि हम ए माइनस ए डैश पहले निकालते हैं तो देखिए ए माइनस ए डैश क्या आएगा इस ए आव्यूह में से। तो ए आव्यूह क्या है आपके पास 1 5 6 7, इसमें से ए डैश को घटाएंगे, मतलब 1 6 5 7 को घटाएंगे तो देखिए क्या प्राप्त होगा। यदि आप घटा देते हैं, जे रहा ए का मान, जे रहा ए डैश का मान, यदि आप घटाएंगे 1 में से 1 को घटाएंगे 0, 5 में से 6 को घटाएंगे -1, 6 में से 5 को घटाएंगे 1, 7 में से 7 को घटाएंगे 0 आ जाएगा। अब देखिए अब हमें क्या करना है, इसका भी डैश ज्ञात करना है। तो अब हम इसीलिए क्या निकालेंगे, ए माइनस ए डैश का भी डैश हम निकालेंगे। मतलब यहाँ जो आव्यूह है ए माइनस ए डैश वाला, इसका आप डैश निकाल रहे हो तो इसकी पंक्तियां स्तंभों में परिवर्तित हो जाएंगी। तो 0 माइनस 1 जो पंक्ति में लिखा है इसे आप स्तंभ में लिख देंगे तो 0 माइनस 1। और देखिए यहाँ पे 1 0 जो पंक्ति में लिखा है इसे भी हम स्तंभ में लिख देंगे। अब देखिए यहाँ से ध्यान देना, यदि आप यहाँ माइनस चिन्ह कॉमन निकाल देते हैं इस आव्यूह में से तो देखिए 0 का तो चिन्ह आप बदल नहीं सकते, लेकिन एक जो धन का था वो ऋण का हो जाएगा, ऋण का एक जो था वो धन का हो जाएगा।
जीरो का तो चिन्ह आप बदल ही नहीं सकते हैं। देखिए यहाँ पे माइनस चिन्ह लिखिए, 0 माइनस 1 1 0, तो देखिए यहाँ 0 माइनस 1 1 0, a minus A dash का मान आ चुका है, तो इसकी जगह आप ए माइनस ए डैश लिख सकते हैं। तो देखिए आपके लिए क्या प्राप्त हो गया, ए माइनस ए डैश का भी डैश जो है वो बराबर आ चुका है माइनस चिन्ह लगा के ए माइनस ए डैश के, और हमने आपको यही नियम बताया था। तो आप कह सकते हैं अतः ए माइनस ए डैश एक विषम सममित आव्यूह है। तो हमने लिखा आता है ए माइनस ए डैश एक विषम सममित आव्यूह है, यही आपको सत्यापित करके बताना था। तो आठवें का दूसरा सवाल भी कंप्लीट हुआ, तो पूरा सवाल आठवां कंप्लीट हुआ। इसके बाद हम देखते हैं नौवां क्वेश्चन है, यदि ए आव्यूह का मान दिया गया है तो 1/2 ए प्लस ए डैश का मान ज्ञात कीजिए और 1/2 ए माइनस ए डैश का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए आपके लिए दिया गया है एक आव्यूह ए दिया गया है, लेकिन आप देखें तो यहाँ आपको ए डैश की आवश्यकता होगी, तो इस वजह से यहाँ से आप ए डैश का मान ज्ञात कर सकते हैं। ए डैश का मान क्या आएगा, देखिए 0 ए बी जो पंक्ति में लिखा है उसे हम स्तंभ में लिखेंगे, तो 0 ए बी इसे हमने स्तंभ में किया, माइनस ए 0 सी इसे भी हम स्तंभ में लिखेंगे, तो माइनस ए 0 सी स्तंभ में लिखा, माइनस बी माइनस सी 0 जो पंक्ति बना है इसे हम स्तंभ बना के लिखेंगे, तो माइनस बी माइनस सी और 0। तो देखिए ए डैश का मान आपको ज्ञात हो गया है। अब देखिए अब हमें दो चीजें जो ज्ञात करनी है उनमें से एक एक चीज आप निकाल सकते हैं। तो पहले आपको 1/2 ए प्लस ए डैश का मान आपको ज्ञात करना है। तो देखिए कैसे आप ज्ञात कर पाएंगे, तो यहाँ पे तो हमने लिखा 1/2, अब ए और ए डैश का हमें योगफल करना होगा, एक कोष्टक बना देते हैं और यहाँ पे अब हम मान रखेंगे ए आव्यूह का। तो देखिए 0 माइनस ए माइनस बी और यहाँ ए 0 माइनस सी और यहाँ पे बी सी और 0 है, जे रहा आपका ए आव्यूह, प्लस चिन्ह लगा के ए डैश वाला आव्यूह रखेंगे, तो ए डैश वाला आव्यूह क्या है 0 ए बी और फिर minus A 0 C minus B minus C और 0, जे रहा आपका ए डैश वाला आव्यूह, और कोष्टक जो बना था ये लगा दिया हमने कोष्टक। अब देखिए यहाँ पे 1/2 इन दोनों आव्यूह को यदि आप जोड़ेंगे तो देखिए यहाँ 0 और 0 को यदि आप जोड़ेंगे तो 0, ए में माइनस ए जोड़ेंगे तो यहाँ भी 0, बी में माइनस बी जोड़ेंगे तो यहाँ भी 0, माइनस ए में प्लस ए जोड़ेंगे यहाँ भी 0, 0 में 0 आप जोड़ेंगे तो 0, सी और माइनस सी का भी 0, यहाँ माइनस बी प्लस बी का 0, माइनस सी प्लस सी का 0 और 0 और 0 को जोड़ेंगे तो 0। अब देखिए 1/2 इंटू कोई भी आव्यूह आया है, 0 0 आव्यूह आया है। अब 1/2 इस आव्यूह के आगे लिखा है, इसलिए 1/2 का हर एक अवयव के साथ आप गुणा कर देंगे। तो देखिए हर एक अवयव के साथ गुणा करेंगे तो 1/2 का 0 से होगा, 0 0 से होगा, फिर 0, मतलब यहाँ पे प्रत्येक अवयव 0 0 0 आपको प्राप्त होगा और यही हमारा फिर इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए हमें इसका भी मान निकालना है, तो देखिए हमने लिखा तथा अब हमें निकालना है 1/2 ए माइनस ए डैश का मान निकालना है। तो देखिए इसे कैसे सॉल्व करेंगे, 1/2 लिखा और फिर हम कोष्टक का चिन्ह बनाएंगे और फिर ए आव्यूह का मान रखेंगे, फिर माइनस चिन्ह लगा के ए डैश का मान रखेंगे। तो देखिए 1/2 लिखा और ए आव्यूह का मान, फिर माइनस चिन्ह लगाया, फिर ए डैश आव्यूह जो था ए डैश आव्यूह का हमने मान रखा। अब देखिए यहाँ पे 1/2 तो हमने लिखा, यहाँ पे इस आव्यूह में से हमें इस आव्यूह को घटाना है। तो देखिए संगत अवयव जैसे जोड़े थे वैसे ही आपको घटाने होंगे। 0 माइनस 0 करेंगे 0 आएगा, ए माइनस माइनस ए करेंगे तो यहाँ प्लस का ए बन जाएगा, तो ए और ए क्या हो जाएंगे, यहाँ से 2a हो जाएंगे। यहाँ बी माइनस और माइनस प्लस का बी बन जाएगा, तो एक बी और एक बी, यहाँ भी 2b हो गए, यहाँ माइनस ए और यहाँ भी माइनस ए, तो माइनस के 2a हो जाएंगे और 0 और 0 का तो 0 ही रहेगा सी, और माइनस और माइनस प्लस सी, तो एक सी और एक सी 2c हो जाएंगे। यहाँ माइनस बी, यहाँ भी माइनस बी होगा तो माइनस के 2b हो जाएंगे। यहाँ माइनस सी, यहाँ भी माइनस सी होगा तो माइनस के 2c हो जाएंगे और यहाँ 0 और 0 का तो 0 ही रहेगा। अब देखिए इस आव्यूह के आगे 1/2 लिखा है तो 1/2 का गुणा हम हर एक अवयव के साथ कर देते हैं। तो देखिए 1/2 का गुणा 0 के साथ करेंगे 0 आएगा, 1/2 का 2a से करेंगे तो 2 2 तो कट जाएंगे, ए आएगा, 1/2 का 2b से करेंगे 2 2 कट जाएगा, केवल b आएगा, यहाँ 2 कट जाएगा, माइनस ए आएगा 2, यहाँ तो नहीं कटेगा क्योंकि 1/2 का 0 से करोगे पूरा 0 ही बन जाएगा, 2 यहाँ फिर कट जाएंगे केवल c बचा होगा, 2 यहाँ कट जाएंगे माइनस का b बचा होगा, 2 यहाँ कट जाएंगे माइनस का c बचा होगा, 1/2 का 0 से करेंगे तो 0 आ जाएगा और यही हमारा फिर इसका उत्तर हो जाएगा। तो इस प्रकार से 9वां सवाल कंप्लीट हुआ। आगे के वीडियो में हम आगे के सवाल करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।